Lakshyah ki disha mein anvarat yatra। सद उद्देश्य के लक्ष्य की दिशा में यात्रा क्रम अखंड ही रहना चाहिए। थकान आने पर थोड़ा विश्राम कर लेने में हर्ज नहीं, पर दिशा धारा में परिवर्तन नहीं होना चाहिए। कितने अवरोध ऐसे हैं जो लुभाते हैं, डराते हैं और भटकाने में चूकते नहीं। वन्य प्रदेशों में पशुओं के झुंड निरुद्देश्य घूमते हैं, उनके खुरों से पगडंडियां बन जाती हैं। लगता है कि राजमार्ग की अपेक्षा इन पर चलना सीधा पड़ेगा। कई पथिक इस लोभ से उन पर चल पड़ते हैं। परिणाम में कष्ट सहने, थकने और निराश होने के अतिरिक्त और कुछ उपलब्ध नहीं होता। अपूर्णता से पूर्णता की ओर का प्रयाण क्रम निर्धारित करना और उस पर अनवरत चलते रहने पर ही अभिष्ट लक्ष्य तक पहुंचना संभव हो सकता है। भटकन में श्रांति और क्लांति ही पल्ले पड़ती है। पूर्णता के लक्ष्य तक पहुंचने का मार्ग एक ही है, महानता को दृढ़तापूर्वक पकड़े रहना, अविचल निष्ठा के साथ अनवरत उस पर चलते रहना। अनुसरण वन्य पशुओं के द्वारा विनिर्मित पगडंडियों का नहीं, वरन उस राजमार्ग का होना चाहिए जो सुनिश्चित संकल्प लेकर आगे बढ़े और विश्वास को अविचल रखकर अनवरत क्रम से आगे बढ़ रहे हैं। लक्ष्य तक पहुंचने का एक ही उपाय है, सद उद्देश्यों की दिशा में अवरोधों को लांघते हुए अपनी प्रयाण साधना को अखंड क्रम से जारी रखना। Akhanda jyoti, जनवरी 1981, पृष्ठ एक।